तो अगर इस वाले क्वेश्चन को देखोगे बेसिकली इसमें तो ये कहा जा रहा है कि अगर वेने एक देखो वे biconvex lens है जिसका ग्लास है having refractive index 1.4 deep in a liquid it acts a plane glass plate तो इम्प्लाई द refractive index कितनी होगी। तो अगर तुम देखोगे refractive index कितनी होगी तो आ, अगर हमारे पास कोई लेंस है, याद रखो अगर कोई लेंस है और अगर मैं इस लेंस की refractive index 1.4 है सेवन है और मैं इसके पास अगर इसको डुबा देता हूँ एक ऐसे लिक्विड में जिसकी refractive index same हो, समझे, refractive index same हो, ये जो है refractive index 1.47 हो लिक्विड की, तभी जाके ये एक ग्लास प्लेट की तरह बिहेव कर सकता है। ये आप बेसिकली थ्योरी है और इस थ्योरी को आप पढ़े होगे, जानते होगे कि अगर यहाँ से अब रे आएगी तो ये डाइवर्ज कन्वर्ज नहीं होगी, ये सीधी निकल जाएगी और इसकी जो फोकल लेंथ है वो चली जाएगी इन्फिनिटी, ठीक है ना, एक ग्लास प्लेट। अगर ये एयर में है, वैक्यूम में है, एयर में है या वैक्यूम में है, तो अब यहाँ से आएगी तो ये कन्वर्जिंग लेंस की तरह बिहेव करेगा, ठीक है ना। लेकिन अगर ये कहीं यही कन्वेक्स लेंस जो है वो अगर यहाँ से बाहर का इधर म्यू वन है और इसकी refractive index mu two है और mu one is greater than mu two हो जाए तो ये एक डाइवर्जिंग लेंस की तरह बिहेव करता है। मतलब लेंस अपनी प्रॉपर्टी डिसाइड करता है, कन्वर्जिंग है डाइवर्जिंग है बाहर की मीडियम से। यहाँ पर क्या है, mu one is less than mu two, यहाँ जो है mu one is greater than mu two, lens की refractive index इसके बराबर है। तो एक तो ये एक तरीका है। सेकेंड मेथड ये है इस सवाल को करने का कि फार्मूला लगा दो। तो अगर ग्लास प्लेट की तरह बिहेव करता है तो ग्लास प्लेट की जो फोकल लेंथ होती है वो इन्फिनिटी, तो focal length one mu of glass with respect to liquid minus one और one upon R one minus one upon R two यहाँ से, तो यहाँ से आ जाएगा mu of glass upon mu of liquid और माइनस वन यहाँ से, that is one upon R one minus one upon R two, यहाँ से वन अपान इन्फिनिटी, तो वन इन्फिनिटी जो है ज़ीरो चला गया, तो ये आ गया ज़ीरो और ये ख़त्म हो गया। तो ये जो है म्यू ऑफ ग्लास और mu of liquid minus one must be equal to, ये भी इक्वल टू ज़ीरो है, इसका मतलब mu of glass minus mu of liquid is equal to यहाँ से ज़ीरो, तो mu of glass must mu of liquid बराबर होगा, तब जाके वो प्लेन ग्लास प्लेट की तरह बिहेव करेगा। आई होप कि मैं दोनों मेथड से बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हूँ और आपको समझ में आ गया होगा।